दोस्तों, अनदर रिलैक्सेशन आपके लिए आई है इस सर्कुलर में। इससे पहले भी एमसीए का एक नया सर्कुलर आया था जिसमें कि एक्सटेंशन दी गई थी ई फॉर्म 11 को लेकर के फॉर एल एल पीस। उसके बाद ये नया सर्कुलर आया है। हालांकि आपके लिए GST के अंदर भी GSTR 4 की जो लेट फीस है उसे वेव ऑफ किया गया है 30 जून 2022 तक। तो अब यहाँ पे अनदर इंपॉर्टेंट जो सर्कुलर है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए ये सर्कुलर में क्या बातें लिखी गई हैं, इसमें रिलैक्सेशन आपको दी गई है इन पेइंग एडिशनल फ़ीस, यानी कि आपकी एडिशनल फ़ीस आपको पे नहीं करनी है, जो नॉर्मल आपकी फ़ीस है वही केवल लगेगी। In case of delay in filing of all the event based e forms by LLP which are due on and after 25th February to 31st May 2022। तो केवल उन्हीं फॉर्म्स के लिए रिलैक्सेशन दी गई है जो ड्यू हैं, ड्यू थे आपके 25 फरवरी से 31 मई 2022 तक। तो उन्हीं फॉर्म्स के लिए आपको ये रिलैक्सेशन मिलेगी। एडिशनल फ़ीस आपको पे नहीं करनी है। कब तक नहीं करनी है? 30 जून 2022 तक। मिनिस्ट्री को रिप्रेजेंटेशंस रिसीव हुई थी seeking extension of timeline for filing events event based form जो कि एलएलपी के द्वारा फाइल किए जाते हैं without paying additional fee in view of transition from version 2 of MCA to version 3। तो इस जो वर्जन 2 से वर्जन 3 में जो पोर्टल गया है उसके लिए काफ़ी सारी रिप्रेजेंटेशन भेजी गई थी कि जो टाइमलाइंस हैं उनको एक्सटेंड किया जाए। तो उन्हीं रिप्रेजेंटेशन को ध्यान में रखते हुए and to promote the compliance on the part of LLP ये डिसाइड किया गया है कि एलएलपी को अलाउ किया जाए कि वो टू फाइल करे various event based LLP e forms जिनकी ड्यू डेट 25 फरवरी से 31 मई के बीच आ रही थी। उन सभी फॉर्म्स की जो डेट है उसको 30 जून 2022 कर दिया गया है, यानी कि 30 जून 2022 तक किसी भी तरह की कोई एडिशनल फ़ीस आपको इन फॉर्म्स पर पे नहीं करनी है। तो ये इम्पोर्टेंट सर्कुलर है, इसे शेयर कर ज़रूर कीजिएगा क्योंकि काफ़ी सारी डिमांड की गई थी इन एक्सटेंशंस को लेकर के।